Hello friends welcome to new blog कैसे हैं आप सब? एक्चुअली uh, ना मेरा गला थोड़ा सा बैठ गया है तो प्लीज़ don't mind पूरे ब्लॉग में आपको ऐसी आवाज़ सुनने को मिलेगी एक दो दिन तक। तो मैं आपको ये बता रही थी कि finally we are going to make pink theme journal जो मुझे बहुत से लोगों ने बताई थी कि हम साथ में पिंक थीम की जर्नल करते हैं। So finally we are doing it and I am so happy कि ये पूरा एरिया ना बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज हो गया है। तो अभी D I Y painting journal like मुझे जो भी करना है ना, वो करने में मुझे कंफर्टेबल लगेगा। क्योंकि वरना क्या हो रहा था, जैसे कि मैंने कल के ब्लॉग में शेयर किया था आपसे कि सारा जो स्टफ़ मैं लेके बैठती थी वो टेबल पर रखती थी और बाकी का कुछ जो स्टफ़ टेबल पर आ ही नहीं पाता था वो मैं नीचे रख के बैठती थी। तो लाइक टेबल ना इतना मैसी मैसी हो जाता था कि जो मैं करने बैठ रही हूँ वो करने की स्पेस ही मुझे नहीं मिलती थी। और लाइक जर्नल कर रही हूँ तो आधी चीज़ें तो नीचे होती थी तो नीचे से फिर से लो, फिर फिर से रखो तो इतना कंफर्टेबल नहीं लग रहा था। But now all is set तो किस बात का है वेट <laughs> अरे वाह तो चलिए स्टार्ट करता है पिंक थीम जर्नल।
तो चलिए सबसे पहले सारी चीज़ें तो ले लेते हैं। उसके लिए ना ये है डिज़ाइनर पेपर्स तो मैंने पिंक थीम <laughs> से रिलेटेड पेपर्स ले लिए डिज़ाइनर और ये वाइट बास्केट में बहुत अच्छे से यूज़ आ रहा है, ये देखिए। फिर और चीज़ें जैसे जैसे चाहिए होगी वैसे मैं लेती जाऊँगी। तो देखिए, ये है मेरी जर्नल और इसमें ना इतने डिफरेंट डिफरेंट थीम्स पर मैंने अभी तक किया है। और आज जैसे कि हम पिंक थीम पर करने वाले हैं तो ये है पिंक कलर के डिफरेंट डिफरेंट शेड्स के क्राफ्ट पेपर और ये टिश्यू पेपर होल्डर मैंने रख दिया यहाँ पर। कैसा लगा मेरा जुगाड़? जो जो मुझे क्राफ्ट पेपर्स चाहिए होता है ना लाइक जो जो थीम पर मैं जर्नल बनाती जाती हूँ उस अकॉर्डिंग तो वो मैं अब इसमें रखा करूँगी। और अगर आपको भी लगता है कि फ़ैन की वजह से क्राफ्ट पेपर्स इधर उधर हो जाते हैं तो आप ये आइडिया ज़रूर ट्राई करना। Now ideas apart and back to our pink theme journal topic तो मैंने ये स्टिकर शीट मैंने आपको भी दिखाई ना, उस पर डिफरेंट डिफरेंट स्टिकर्स बना रही हूँ एंड उसमें मैं डिफरेंट डिफरेंट पिंक थीम्स देने वाली हूँ। एंड इस तरह से स्टिकर्स ना मैं ये वाली शीट पर ही बनाती हूँ क्योंकि ये सेल्फ एडेसिव होती है ना। सो, अभी मैंने डायरी बना ली फिर मैंने बनाई pencil with pencil topper and अभी बना रही हूँ रिस्ट वॉच तो आज जर्नल हम पिंक थीम पर बना रहे हैं ना तो मैंने सोचा कि कुछ ऐसे स्टिकर्स हो जाए जैसे कि मेकअप रिलेटेड बहुत मज़ा आएगा ना। तो ये बना ली मैंने लिपस्टिक एंड अब मैं बनाने वाली हूँ नेल पेंट। शायद आप ये सोच रहे होंगे कि ये तो मुझे जर्नल बनानी है और सबसे पहले मैं स्टिकर्स क्यों बना रही हूँ? तो वो इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मैंने सोचा था कि जब मैं पिंक थीम की जर्नल बनाऊँगी ना तो ऐसे ही कुछ स्टिकर्स बनाऊँगी। अब इसमें से सारे स्टिकर्स यूज़ आएँगे या फिर कुछ आएँगे, कुछ यूज़ नहीं आएँगे, वो मुझे पता नहीं, बट मैंने सोचा ये सब स्टिकर्स तो बनाने ही है। वैसे आपको लिपस्टिक ज़्यादा पसंद है या फिर नेल पेंट? I know मैंने थोड़ा सा टफ सवाल पूछ लिया। थोड़ा सा क्या एकदम ही इम्पॉसिबल सवाल पूछ लिया कि इन दोनों में से कोई एक तो हम चूज़ ही नहीं कर सकते, है ना? तो बाय the way ना मैंने डोनट बना लिया, शॉपिंग बैग बना ली, हील वाले सैंडल्स भी बना लिए एंड अब ये बना रही हूँ मैं sling bag. Actually sling bag बनाते वक्त ना मैं भूल ही गई कि दूसरी साइड से भी स्लिंग अटैच करना है, फिर मैंने कर दिया और अभी ये बन रहा है क्यूट सा बटरफ्लाई। वैसे अभी तो ना मैं एकदम ही रफ स्केच बना रही हूँ ये सारे स्टिकर्स का, फिर तो इसमें कलरिंग होगी बॉर्डरिंग होगी, इतना ही नहीं, फिर मैं सेलो टेप का एक कोट लगाती हूँ ना, वो भी लगाऊँगी कि ताकि वो ग्लॉसी लगे एकदम स्टिकर्स। उसके बाद स्टिकर्स को कट करूँगी एकदम अच्छे से एंड उसके बाद हमारे स्टिकर्स रेडी हो जाएँगे। एंड अभी मैं ना क्यूट क्यूट फ्लावर्स बना रही हूँ। So finally rough sketch ready हो गया एंड ये कर लिया मैंने कलरिंग। इतने ब्यूटीफुल लग रहे हैं ना सारे स्टिकर्स, ब्यूटीफुल तो लगेंगे ही क्योंकि पिंक थीम पर जो है। सो, आधा स्टिकर्स का काम हो गया, अब आधा काम मतलब कि सेलो टेप लगाना एंड कट करना बाद में करेंगे। पहले मैंने ले लिया ब्लैक पेपर, उसको ऐसे हाथों से कट कर लिया, उसको पेस्ट कर दिया और फिर ये स्टिकर्स का बाकी का अधूरा काम फिनिश किया। सो सेलो टेप ना एकदम थिक वाली मैं ले रही हूँ और ट्रांसपेरेंट ऑफ कोर्स। फिर पिंक पेपर से ना मैंने फोर मिनी रेक्टेंगल्स कट किए और इस तरह से पेस्ट किए। अब मैंने स्टिकर्स तो कट कर लिए बट मैंने सोचा वो ना लास्ट में लगाते हैं, लाइक जब मैं फाइनल राइटिंग भी लिखूंगी और और भी थोड़ी डिटेल्स ऐड करूँगी तभी। एंड ये फोर रेक्टेंगल जो पिंक है ना उसमें मैं बहुत ही एक इंटरेस्टिंग चीज़ लिखने वाली हूँ। एंड अभी dark pink, medium pink and light pink मैंने स्केच पेन से कलर कर लिया, बहुत ही मस्त लग रहा है ना। तो मैंने सोचा उसी तरह से फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में सर्कल्स करते हैं, बट उससे पहले मैंने ना ये पिंक को बॉर्डर्स दे दी डार्क पिंक कलर से, थोड़ी सी लाइट पिंक कलर की लाइक बॉर्डर साइड में रखी है और ये मैंने डिसेंडिंग ऑर्डर में कलर कर लिया dark pink, medium pink and light pink. Now let's take pink and grey sketch pens, I mean brush pens, and इसकी मैं यूज़ कर रही हूँ थिक साइड एंड इसमें मैं लाइनिंग्स कर रही हूँ। स्केल का मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, जस्ट पूरे पेजेस में ऐसे ही स्टैंडिंग लाइंस कर रही हूँ अल्टरनेटिवली, मतलब पिंक ग्रे पिंक ग्रे। और अभी ना मैंने लाइट पिंक के क्राफ्ट पेपर से इस तरह से कट कर लिया हैंड से, और ये एक डिज़ाइनर पेपर है जिसको मैंने यहाँ पर रखा। फिर ये येलो पेपर है ना उसको मैंने कट किया और यहाँ पर ऐसे पेस्ट किया। फिर वैसे ये वाला लाइट पिंक को पेस्ट किया। अब पिंक स्केच पेन से मैं थोड़ी सी डिटेल्स कर रही हूँ, मतलब कि ऊपर यहाँ पे मैंने रेक्टेंगल कर लिया, फिर उसको बॉर्डर दे दी एंड उसके नीचे मैंने ये ब्लैक लाइन कर ली। अब पिंक में डिटेल्स कैसे छूट सकती है, तो उसमें ना मैंने ग्रे कलर से की और अलग अलग जगह पर ना मैंने रेक्टेंगल्स किए एंड that's also done. वैसे यहाँ पर मैंने डिज़ाइनर पेपर पेस्ट किया है ना, तो अगर आपको दूसरे कलर का पेस्ट करना है पिंक के अलावा तो आप क्या कर सकते हो, वो कलर का वहाँ पर पेस्ट करना है। मैंने यहाँ पर नीचे येलो पेस्ट किया है ना प्लेन पेपर, वहाँ पर आप कोई दूसरा डार्क पिंक या फिर ऐसा पेस्ट कर देना है। इन शॉर्ट पिंक में कोई भी शेड का क्राफ्ट पेपर। एंड ये मैंने ब्लैक यहाँ पर दो रेक्टेंगल एंड एक बड़ा सा रेक्टेंगल पेस्ट किया था ना, उसमें मैंने वाइट मेरे पास जो पेन है उससे बॉर्डर दे दी। एंड अब बारी है सारे स्टिकर्स लगाने की, तो फ्लावर वाला तो मैंने वो बाजू वाले पेज में लगा लिया एंड इस वाले पेज में वो सारे जो स्टिकर्स किए थे ना वो मैंने लगाए। मतलब मैंने सोचा कि अगर फिर कोई स्टिकर यूज़ नहीं आया तो इसलिए मैंने सोचा एक साथ ही यहाँ पर सारे स्टिकर्स लगा लेता है और फिर मैंने बॉर्डर कर ली वाइट पेन से।
तो क्योंकि मुझे सारे स्टिकर्स लगाने भी थे और लाइक अलग अलग से अच्छा है कि एक साथ लगे ना तो बहुत मस्त दिखेंगे। फिर एक जगह पर नेल पेंट कहीं और जगह पर लाइक लिपस्टिक वो मस्त नहीं लगेगा ना। एंड यस यहाँ पर मैंने लिखा पिंक मैं आपको बताने वाली थी ना एक इंटरेस्टिंग चीज़ में लिखने वाली हूँ। फिर मैंने कुछ डिफरेंट डिफरेंट मेकअप पर सेंटेंसेस लिखे मतलब वेकअप एंड मेकअप फिर एक और भी ऐसा जो है स्पार्कल एवरी डे या फिर हम यहाँ पर कोई और भी चीज़ लिख सकते हैं, जैसे कि हमें पिंक कलर क्यों पसंद है या फिर ऐसा कुछ। एंड स्टे ब्यूटीफुल यहाँ पर मैंने लिखा। और आपको पता है यहाँ पर एक कोइंसिडेंस क्या हुआ कि मैंने तीनों जो चीज़ें लिखी ना, वो लाइक एक दूसरे से मैच हो रही है। एंड यहाँ पर तो लाइक मैंने बहुत मस्त चीज़ लिखी eat sleep makeup and repeat मस्त लग रहा है ना? फिर ये जो कोट है ना, मैंने सोचा फ्लावर का भी स्टिकर है बटरफ्लाई का भी स्टिकर है तो क्यों ना ऐसा कुछ लिखते हैं no garden truly blooms until butterflies have danced upon it बहुत मस्त लग रहा है ना? एंड यस हमारी जर्नल रेडी है। मतलब पिंक थीम पर ये पेजेस रेडी है।
तो आज का हमारा लंच ना ये है dal fry jeera rice with homemade ठंडी ठंडी बटर मिल्क एंड यस ये है मैंगोज <laughs> मेरी नहीं ऑफ कोर्स सबके लिए है। तो मैं इसमें से मेरे लाइक मुझे जितनी चाहिए उतनी ले लेती हूँ एंड फिर स्टार्ट करती हूँ।
तो अभी लंच तो हो गया है लंच करके काफ़ी मज़ा आ गया because dal fry and jeera rice is one of my favourite menu अब दाल फ्राई एंड जीरा राइस से याद आया कि आज की व्लॉग में आप लोगों ने बताया है कि दाल फ्राई एंड जीरा राइस की रेसिपी बताओ। तो वैसे आज तो बन गई है बट अब जब मम्मा बनाएँगे ना तब मैं आपसे श्योरली शेयर करूँगी। बट वो शेयर होगा Riya's amazing vlog world में, क्योंकि वो है अच्छा एक मिनट, अगर आप न्यू व्यूअर है और आपको पता नहीं कि हमारे कितने चैनल्स हैं तो हमारे टोटल थ्री यूट्यूब चैनल्स एक है Riya's Amazing World जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हो। दूसरी Riya's amazing vlog world and third Riya's amazing dance world. तो ऐसी रेसिपीज आएगी Riya's amazing vlog world में। And dal fry and jeera rice की भी ऑफकोर्स जब बनाएँगे मम्मा तब आ जाएगी उसमें। अरे हाँ एक बात और याद आई मतलब कल ना एकदम से रह गई। ये हमने परसों के ब्लॉग में आपसे पूछा था ना कि सिक्स्थ वाले में हम क्या फिल करें, तो ये वाले कंटेनर में ना मोस्ट ऑफ लाइक बहुत सारे लोगों ने कहा है कि चाट मसाला फिल करें। आप लोगों ने कहा है तो अब हम इसमें चाट मसाला फिल करने वाले हैं। And by the way thank you for your suggestion. तो ये आ गया चाट मसाला एंड अभी हम इसे फिल कर लेते हैं। सो, इसमें फिल हो गया है चाट मसाला और इस ब्लॉग को आई थिंक हम यहाँ पे एंड करते हैं। तो आपको ये जर्नल कैसे लगी एंड ब्लॉग कैसा लगा वो मुझे कमेंट में बताना। एंड मिलता है नेक्स्ट ब्लॉग में, मतलब कि कल। Thank you so much for watching, bye.